Friends, welcome to my channel chef Rekha's kitchen. आज मैं इस वीडियो में आपको पालक पनीर की पूड़ी बनाना सिखाऊँगी। आइए हम पालक पनीर की पूड़ी बनाना शुरू करते हैं।
मैं आज आपको इस वीडियो में लंच ब्रेक या breakfast के लिए रेसिपी बनाना सिखा रही हूँ। हम बनाएंगे पालक पनीर की पूरी। पालक पनीर की पूड़ी के लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम पालक लिया है, इसे धो लिया और साफ़ कर लिया। इसके साथ लिए मैंने दो हरी मिर्ची। अब हम ग्राइंडर में पालक को डालेंगे। पालक के साथ ही दो हरी मिर्ची ली, इसके डंठल को उठा लेंगे, इस तरह से काट लेंगे और इसको मैं डालूंगी और इसे बिना पानी के स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। बिना पानी के एक मिनट के लिए चला लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी मेजरमेंट से छोटा वाला मग पानी का, उसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। पालक और हरी मिर्च को पीस कर स्मूथी पेस्ट बना लिया है। पालक के पेस्ट को एक बर्तन में डालेंगे। देखिए, पालक के पेस्ट में मिलाऊंगी एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच नमक। नमक आप आपके स्वाद के अनुसार मिला सकते हैं। एक छोटी चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग, हाफ छोटी चम्मच अजवाइन, एक चम्मच अमचूर पाउडर, आधी छोटी चम्मच मिलाएंगे हम सौंफ का पाउडर, एक छोटी चम्मच लेमन जूस। लेमन जूस और अमचूर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। मैंने लिया है सौ ग्राम पनीर और इसे ग्रेट कर लेंगे इस तरह से। पनीर से बहुत ही अच्छी पूड़ी बनेगी और मैंगो पाउडर डाला है, इससे खट्टा टेस्ट आएगा। देखिए इस तरह से मैं पनीर को ग्रेट कर लूँगी। पनीर को ग्रेट कर लिया है। इसमें मिलाएंगे पचास ग्राम बेसन। जिस मेजरमेंट से मैंने बेसन लिया उसी से मिला रही हूँ मैं एक बाउल गेहूं का आटा। एक बाउल और मिलाऊंगी मैं गेहूं का आटा, यानी कि मैंने दो बाउल गेहूं का आटा मिला दिया है। अब हम सभी सामग्री को मिक्स करेंगे और एक डो बना लेंगे। देखिए मैं अच्छे से डो बना लूँगी बाइंड करते हुए। इसमें आपको पानी नहीं मिलाना है, इसी सामग्री में अच्छे से डो बन जाएगा पूड़ी का। देखिए बन गया है। अगर आपको आवश्यकता लगे थोड़ा और आप आटा इसमें मिला सकते हैं। डो बना लिया है। इसके ऊपर डालूंगी मैं एक छोटी चम्मच ऑयल और इसे बाइंड कर कर पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। इस तरह से आपको बाइंड करना है और पाँच मिनट के लिए हम ढककर रख देंगे। पाँच मिनट हो गए, हम डो को एक बार और बाइंड कर लेंगे। अब इसकी छोटी छोटी लोई बना लेंगे। इस तरह से लेते हुए आपको लोई बनाना है। इस तरह मैं सभी लोई को बना लूँगी। पूड़ी के लिए लोई बना ली। अब हम एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। कढ़ाई में मैं ऑयल डाल रही हूँ, इसे प्रॉपरली आपको गर्म कर लेना। ऑयल थोड़ा ज़्यादा डालना है ताकि पूड़ी अच्छी फूली फूली बने।
हमने जो लोई तैयार कर रखी है उसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि पूड़ी अच्छी बने और चिपके नहीं वो। इस तरह से प्लेटफॉर्म पर तेल वाली लोई को रखूँगी मैं और इस तरह से बेलन से हम छोटी छोटी गोल गोल पूड़ी बेल लेंगे। देखिए इस तरह से आपको पूड़ी बेलना है। इस तरह मैं पूड़ी को बेल लूँगी। इस तरह आप सभी पूड़ियाँ बेल कर तैयार कर लें। थोड़ी पालक की पूड़ी को बेल कर मैंने रख लिया। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ, आपको इतनी पतली रखना है। तो हम पूड़ी को फ्राई करेंगे, इस तरह डाल देंगे और स्टर्नर से इसको प्रेस करते जाएंगे ताकि पूड़ी अच्छी तरह से फूले। जब पूड़ी फूल जाएगी, पूड़ी फूल गई है, इसे हम पलट देंगे और दूसरी तरफ भी फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी होने तक। पूड़ी को क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे और तेल को झरने देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये मैंने पूड़ी को प्लेट में निकाल लिया है। बाकी सभी पूड़ी को हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। आप एक बार में दो पूड़ी भी फ्राई कर सकते हैं। देखिए सभी पालक की पूरी को मैंने फ्राई कर लिया है क्रिस्पी होने तक। आप देख सकते हैं। हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। आप इसे टोमेटो सॉस, चटनी या डेट्स पिकल के साथ ले सकते हैं। पालक की पूड़ी तैयार है। इसे आप गर्मा गर्मा सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।